पूरे देश्वर में लगातार फैंस सलामती की दौाइं मांग रहे हैं बच्चन परिवार को लेकर जैसा कि आप सभी जानती हैं कि सदी के महानायक अभिताब बच्चन अभिशेग बच्चन एश्वर अराय बच्चन और अराध्य बच्चन कोरोना वाइरस से जंग लड़ रहे हैं मुंबई के नानवती अस्पताल में बच्चन परिवार के सदस से एडमिट हैं वहीं लगातार हैल्स से जुड़ी अपडेट भी सामने आ रहे हैं बीति कुछ दिनों पहले अभिशेग बच्चन और अभिटाप बच्चन कोरोना पॉजटेव पाए गए लेकिन बाद में बहु एश्वर अराय बच्चन और पोती अराध्य बच्चन भी कोरोना पॉजटेव पाए गए जिसके बाद दोनों को मुंबई की नानवती कराया गया रिपोर्ट के मुताबिक सामने आया कि एश्वर्या को लगातार बुखार की शिकायत थी और सांस लेने में तकलीप हो रही थी हालत ज्यादा खराब होने की वज़े से एश्वर्या और राध्या को हॉस्पिटल में एड्मिट कराया गया फिलहाल बच्चन परिवार के सदस्यों की तप्यत पहले से काफी बहतर है वहीं रिपोर्ट के मुताबिक लगातार हैर्थ अपडेट भी सामने आ रही है ऐसी मगर बात की जाए यहां पर एश्वर्या राय बच्चन के बारे में तो हर साल जुलाई का महिना एश्वर्या राय के लिए काफी खराब रहता है जिहां दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें कि जुलाई की महीने में एश्वरय के साथ ऐसी कोई ना कोई घटना हो जाती है जिसके चलते वो मुश्किल में पढ़ती हुई नजर आती है जानकरी के लिए आपको बता दें कि साल 2015 में जुलाई के महिने में एश्वेर राय परदे पर कमबेक कर रही थी और ये फिल्म थी चजबा इस फिल्म की शूटिंग के दौरान एश्वेर राय वाइरल बुखार से पीडित नज़र आई लेकिन फिल्म की शूटिंग एश्वेर राय ने चारी रखी बुखार होने के बावजूर भी एश्वेर राय बच्चन शूटिंग करती हुई नज़र आई इतना ही नहीं साल 2010 में जब एश्वेर राय खिलाडी कुमार अक्षे कुमार के साथ फिल्म एक्शन रिप्ले की शूटिंग कर रही थी तब उस दौरान भी एश्वेर राय बीमार हो गई थी दासल आपको बता दें कि फिल्म की शूटिंग के लिए एश्वेर राय जब जा रही थी उस वक्त रास्ते में ही उनकी तब्यत खराब होने लगी थी जिसके चलते एश्वेर राय ने दबाई ली और साथ ही साथ शूटिंग के स्टैट पर भी पहुँच गए उस वक्त ए देज बुखार था और गली में उन्हें इंफेक्शन था जहां एक और एश्वेर राय जुलाई की महीने में तब बुखार से पीड़ित नजर आई तो वहीं अब कोरोना वाइरस का शिकार होती हुए नजर आई है और ये महीना भी जुलाई का है आज के वक्त में एश्वेर राय कोरोना वाइरस से जंग लड़ रही है और मुंबई की नानवती अस्पताल में एडमिट है वहीं लगातार उनके फैंस उनके लिए दुखाय मांगते हुए नजर आ रहे है हमारी इस खास रिपोर्ट में दर्श को इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहे है नेक्स्ट नाइन न्यूस